प्रणाम दोस्तों मैं सुप्रिया आपकी spiritual guide आपकी spiritual healer आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने चैनल divine soul purpose love and light में और दोस्तों आज की तारीख भूँत हास हो गई है आज है 29, 6, 2020 और जून महिने का ये ऐसा दिन है जो हमें number three दे रहा है number three is the number of embracement of your inner connectivity, embracement of your creativity जो भी आपके अंदर अभी तक की awakening में knowledge, theme and जो भी current feelings आई है उन सभी को express करने का वक्त आगया है क्योंकि three number की synchronicity भी तेज हो गई है और जो सब लोगों को इंतेजार था बहुत सारे जो divine feminines भी हमारा इंतेजार कर रही थी कि कब मिलेगी हमें next move और DM energy की current situation तो दोस्तों आज हो सही वक्त है और आप लोग को बहुत जान के खुशी हो करने वाली है कि हमारी DM की energy में positive current आ रहा है वो positively आगे की त्योर step-in हो चुके हैं 200 DM की current energy में जो तीन factor अब सामने आ रहे हैं उसमें first factor है कि उनका purification process जो उन्होंने self-realization किया था divine guidance में उसमें उन्होंने judgment पे work किया है और उन्होंने यह भी जाना है कि जाने अन्जाने जो भी उन्होंने गलतियां की हैं जो उन्होंने अपने जो divine part है यानि कि अपनी DF energy को ignorance दी थी उसका realization उन्हें पक्के तोर पे हो चुका है और साथ ही साथ third party situation का bond भी टूट रहा है आप देख सकते हैं कि third party situation जो होगी आप लोगों को कहीं न कहीं से कोई news जरूर मिलेगी जिस भी third party situation की वज़े से आप लोगों का separation हुआ था वो शायद कहीं न कहीं आपको test करने के लिए ही DM ने सामने उस चीज़ को रखा था या जो situation आई थी वो हो सकता है कई लोगों के साथ कोई religious factor या फिर किसी भी तरह का promotion या money transfer factor हुआ होगा तो ऐसे में जो third party situation थी यानि जो लगाव था DM का किसी भी factor से हो सकता है वो money factor हो हो सकता है वो अपनी family factor हो या कोई third person की entrance हुई हो आप दोनों की relation के बीच में जिसकी वज़े से आप लोगा separation हुआ था हाँ वो under divine guidance जरूर हुआ था और मकसद भी आप जानते थे कि आपकी full growth of spirituality और DM के purification और spiritual awakening का ही ये part था तो अब जो divine timing आई है जो July का portal खुल रहा है third of July से synchronicity बहुत तेज हो गई है जो number अब सामने आ रहे हैं वो है 988-49-39-9999 इस समय जो situation आ रही है वो है compassion की यानि के self emotion की करुणा भाव की दया की और ये situation दोनों तरफ रहे की हमारी जो divine feminines है उनका जो compassion है वो जाएगा अपने soul purpose की तरफ जितनी भी हमारे divine feminines हैं वो बड़े ही साहिर्दय करुणा हिर्दय के साथ अपने soul purpose की तरफ जो आगे बढ़ चुकी है उन्होंने अपनी strength को पा लिया है और इसी energy से प्रेरित होके इसी energy से motivate होके इसी energy से mirroring करते हुए हमारे जो DM energy ह है वो कदम से कदम मिलाने आ रही है आपको बहुत ही जल्द सुचनाय मिलने लगेंगे आपकी जीवन में कुछ न कुछ सिगनल आ जाएंगे जिसमें आपको कहीं न कहीं से चिठी पत्री message friend message कुछ connection तुरन मिलेगा और जुलाई 14 से 14th of October तक आपको एक solid base मिलेगा जहां energy reunion के लिए आपके सामने कहीं न कहीं positive way में एक नए version में एक नए friendly mode में आपके साथ reconnect होने वाली है और अब जो परीका होगा वो पहले से अलग होगा ना आपके पास ego है ना उनके पास ego है ना आपके पास question and answer है ना आपकी curiosity है कि वो क्या कर रहे थे उन्होंने क्यों किया इस आपको बहुत highly strengthen कर लिया है अपनी spirituality और अपनी awakening के process में और चो कि उनका पूरा focus अब अपने self strength के साथ साथ soul purpose पे है ज्यादा तरडी एफ energy जो है वो soul purpose की तरफ move हो चुकी है self balance कर चुकी है अपने अंदर के masculine energy को अवेकन कर चुकी है जैसा कि पहले बताया जा चुका है feminine energy जब बहुत low हुई थी तो inner work के साथ उन्होंने अपने अंदर के masculine power को भी awaken कर लिया है और अब उनके अंदर के खुद की feminine and masculine energy है वो balance में है ज्यादा तर feminine complete feel कर रही थी इसी energy से प्रेरित होके इसी energy से mirroring show करते हुए balancing हो गई है DM energy की और वो खुद में complete feel कर रहे हैं और ऐसे में उन्हें अपना पेर याद आ रहा है कि यह जो कहीं ना कहीं inner satisfaction feel कर रहा हूँ यह तो तभी होता था जब मेरी DF सामने होती थी उसी की energy मुझे हमेशा balance करती थी आज भी अगर मैं balance हूँ तो कहीं ना कहीं वो जरूर pray कर रही है मेरे लिए और यहीं जो timing आपने उन्हें silence mode में दी है कहीं ना कहीं वो connect हो पाए हैं आपकी energy से पूरी तरह और पूरा focus उनका है कि हाँ कोई तो है जो मेरे लिए प्रार्थना जरूर कर रहा है जिसकी वज़े से मैं इतनी बुरे हलातों से निकल पाया हूँ अपने karmics को complete करके अपने job को complete करके उनके भी उन्नती का वक्त आगया है prosperity का वक्त आगया है जो divine masculines हैं उनको कहीं न कहीं से good news मिलनी शुरू हो जाएगी उनके career की तरफ से या फिर उनकी strength की वज़े से उनको empowerment मिलेगी उनकी current situation जो condition होगी समाज में वो upgrade हो रही होगी ऐसे में वो अच्छा feel कर रहे हैं और वो share करना चाहते हैं अपनी इन सभी खुशियों को अपनी DF के साथ और कहीं न कहीं वो ये भी feel कर रहे हैं कि ये जो कुछ भी घटित हो रहा है मैं किसे share करूँ जो मेरा best half part था वो कहां है वो इसी process में है कि कितनी जल्दी में उनको जाके ढून लूँ कितनी जल्दी में बता दूँ और वो पूरी तरह से जानना चाहते हैं कि क्या चल रहा है आपकी life में हमारी dear energy की life में क्या चल रहा है यह आया है अब DM के mind में और वो पूरी कोशिश कर रहे हैं कि कैसे हम इस gap को जो silence का gap था जो ice ही उसको कैसे break करें कैसे बीच में जो आप देख सकते हैं इस picture में भी clear दिख रहा है कि हमारी divine feminine है वो पूरे golden form में है golden statue की तरह बिल्कुल pure हो चुकी है और वो already connected थी कभी उसने सामन नहीं छोड़ा था DM का लेकिन जो बीच में एक कांच की दिवार कह लीजिए या एक बर्फ की दिवार कह लीजिए ये silence mode की बनाई थी खुद हमारे DM ने अपने root behavior से और अब की जो इस city है वो अब वो खुद इस दिवार को तोड़ना चाह रहे हैं देख लीजिए कि उन्होंने अपना हाथ बढ़ा दिया है आगे connect कर दिया है DF energy की तरफ से कोई दिवार नहीं दीख रही है मगर जो कहीं ना कहीं बचा हुआ ego था हलाकि purification में ego तो सारा जा चुका है लेकिन कुछ तो traces रह जाते हैं कि कैसे मैं शुरुआत करूँ तो current energy जो DM की है वो ये बया कर रही है कि मैं आना तो चाहता हूँ लेकिन शुरुआत तुम क्यों नहीं करती वो हमेशा expect करते हैं कि कहीं न कहीं से कोई संदेशा हमारी तरफ से DF का आ जाय तो मैं आगे बढ़ूँ लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है आपको उन्हें जैसे इ पूरी तरह से कांच की दीवार को तोड़ के बाहर आ जाएंगे और ये बहुत जरूरी है उनके final step के आने का तो 3rd जुलाई से लेके 14th of October तक आप सभी का soul purpose पे एक साथ होना तै है इंतजार करिए ये बहुत खुबसूरत energy है जो 3rd जुलाई से portal open हो रहा है उसका traces आपको पहले से मिलने शुरू हो जाएंगे 29 से 3rd के बीच में आपको जितनी भी सिंक्रोनिसिटी हो रही है उसमें आप देखेंगे कि आपको डबल एट डबल फाइव 49699996 इन नंबर की सिंक्रोनिसिटी बहतर ज्यादा तेज मिलने शुरू हो जाएगी और उसके साथ आपको डबल वन डबल वन यानि 1111 स्पेड से दिखने शुरू होंगे जो इशारा करेंगे 3rd जुडाई के खुलने वाले नए portal का उस नए portal में आपकी reunion के energy साथ आने वा आप सभी को इंतजार है जो वो अब पुरा होने वाला है आपका connection strong होने वाला है तो आज की reading दोस्तों यहीं तक इंतजार कीजिए silence maintain रखिए लेकिन खुश रही है आपका connection होने वाला है ओम नमस्षिवाय ओम शांति